Everyone, welcome back to your favourite channel Magnet Brains. मैं हूं शिप्रा तिवारी और यहाँ पर आपको बिल्कुल फ्री एजुकेशन प्रोवाइड कराया जाता है मेरे बच्चों, ताकि आप अपने लाइफ में बहुत अच्छा कुछ कर सके। सो आज की कहानी जो मुझे सुनानी, आप सुनेंगे अपनी और सिर्फ अपनी शिप्रा मैम की जबानी बच्चों। और आज हम पढ़ने वाले हैं एक स्पेशल टॉपिक जिसके बारे में भूमिका हमने लास्ट वीडियो में बांध ली थी। आज मैं आपको पढ़ाऊंगी bt cotton के बारे में, क्या होता है ये, आइए समझते हैं। उससे पहले अगर आप NEET या आईआईटी क्वालिफाई करना चाहते हैं तो आप फॉलो कर सकते हैं हमारी टीम को। आइए तो चलिए शुरू करते हैं। हम शुरू कर रहे हैं transgenic plant bt cotton के बारे में, ठीक है। देखिए क्या हुआ, आपको पता है जैसा कि मैंने लास्ट क्लास में आपको बताया था कि पॉपुलेशन जो है ना बच्चों, धड़ाधड़ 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 बढ़ी जा रही, बढ़ी जा रही, बढ़ी जा रही, बढ़ी जा रही। अब अगर समय पर खाना ना मिले तब दिक्कत हो सकती है। उसके लिए हम लोगों ने लास्ट क्लास में पढ़ा कि we have to make the genetically modified plants. कैसे बनाना है ये मैकेनिज्म आपको लास्ट क्लास में मैंने डिस्कस कर लिया था और गोल्डन राइस आपको पढ़ा दिया था कि जेनेटिक इंजीनियरिंग से ना सिर्फ आप नए प्रकार के प्लांट बना सकते हैं, सही साथ ही साथ मतलब मॉडिफाइड प्लांट्स बना सकते हैं, साथ ही साथ प्लांट में आप न्यूट्रिशनल वैल्यू को भी बढ़ा सकते हैं, जिसमें हमने पढ़ा कि गोल्डन राइस में विटामिन ए कैसे बढ़ता है। क्लियर है? ये हमने लास्ट क्लास में डिस्कस किया था। हमने ये बताया कि green revolution, why green revolution is not sufficient for the increase growth of the crops, because green revolution से बहुत सारे घाटे भी हैं, ठीक है, फायदे हैं तो घाटे भी हैं, पर इससे जो है ना आपके बायोटेक्नोलॉजी से घाटा कोई नहीं होता। क्लियर है? अब आज बात करेंगे हम एक transgenic plant. Transgenic plant का मतलब होता है, ये आप समझिए पहली क्या होता है। transgenic plant का मतलब है genetically, genetically modified, modified plant. Clear? Genetically modified plant, समझ में आ रही बात? जेनेटिकली मॉडिफाइड प्लांट ये क्या है? transgenic plant. हमने इसको कुछ ना कुछ ऑल्टरेशन किया है बच्चों, कुछ ना कुछ तो उंगली की है हमने इसमें, हमने कुछ ना कुछ तो ऑल्टरेशन किया है। अब ऑल्टरेशन क्या कर सकते हैं, या तो हम कोई जीन ऐड कर सकते हैं, या तो हम कोई जीन, जीन ऐड कर सकते हैं, जीन एडिशन कर सकते हैं तो ऑल्टरेशन हुआ होगा, या तो हम कोई जीन सब्सट्रैक्ट कर सकते हैं तो मॉडिफिकेशन हुआ होगा। तो हम किसी भी तरीके से जीन को मॉडिफाई कर सकते हैं, डिपेंड करता है कि आप मेथड कौन सा इस्तेमाल कर रहे हैं। आज मैं आपको पढ़ाऊंगी bt cotton के बारे में, ठीक है। अब इसको bt cotton क्यों कहते हैं? अरे यार bt cotton इसको हम क्यों कहते हैं? bt cotton कहने का कारण ये है कि इसमें हम एक जीन को ऐड करेंगे कॉटन के अंदर, which is obtained from the bacillus thuringiensis, ठीक है। bacillus thuringiensis से हमने निकाला है, ये एक बैक्टीरिया होता है। क्या कहानी है आइए समझते हैं। क्लियर है? आइए bt cotton की कहानी को शुरू कर लेते हैं हम लोग। आइए आइए आइए, ठीक है, चलो आ जाओ। Okay, GM plant create tailor made plant to supply pharmaceutical hirudin by Brassica napus, ये मैं आपको पढ़ाऊंगी अभी, टेंशन नहीं लीजिएगा। ऑल्टरनेटिव देखिए ये क्या, हाँ ये हिरुडीन वाला ये जो है ना पेट्रोलियम प्लांट, इसके बारे में हम पढ़ते हैं, पहले हम bt cotton पढ़ेंगे, ठीक है। चलिए bt cotton जो है, insect, this insect not only eat plant, समझिएगा क्या है। बेसिकली हमारे आपको पता है कि आ, जो खेत होते हैं उसमें दुनियादारी के इंसेक्ट होते हैं, ठीक है। और ये इंसेक्ट जो होते हैं ये प्लांट को खा जाते हैं, क्योंकि प्लांट जो है वो ब-, क्या होता है, plant is food for them, ठीक है। साथ ही साथ, ठीक है, अब उसमें क्या है, ध्यान से सुनिएगा, उस, अब उसमें होता क्या है कि ईट प्लांट करते हैं, पर ये बात को आपको समझनी है, insect not only eat plant, bacteria also form the occasion, uh, occasional part of their diet. तो वो क्या करते हैं कि उनको प्लांट मिला तो भी ठीक है, उनको जो है, अ, अ, बैक्टीरिया मिला तो भी ठीक है, तो वो खाते हैं। अब हुआ क्या ये समझते हैं, आइए मेरे साथ समझ लीजिए पहले, तो थ्योरी आपको क्लियर हो जाएगी। चलिए बच्चे शुरू करते हैं bt कॉटन के बारे में। अभी मैं उसके बारे में बेसिक नॉपस के बारे में पढ़ाऊंगी, तो टेंशन नहीं लेना, ठीक है। bt कॉटन, ठीक है, bt कॉटन वो बहुत ही छोटा सा टॉपिक है, उसको भी हम डिस्कस कर लेंगे, टेंशन नहीं लो, ठीक है। bt कॉटन क्या होता है? bt कॉटन जो है ये है एक जेनेटिकली मॉडिफाइड कॉटन, ठीक है। ये क्या है बच्चों? This is the genetically modified, modified cotton, ठीक है। ये एक जेनेटिकली मॉडिफाइड कॉटन है। अब इसको जेनेटिकली मॉडिफाइड हमने कैसे किया, आइए समझते हैं। एक बैक्टीरिया होता है जिसको हम कहते हैं बैसिलस, bacillus thuringiensis की स्पेलिंग देख लीजिएगा, ओके, थ्रुइनजेनेसिस, ठीक है, bacillus thuringiensis. ये बैक्टीरिया जो होता है लल्ला मेरे बच्चों, इस बैक्टीरिया के पास एक, ठीक है, हंस रहा है, या, पूरी कहानी मैं ही चेंज करूंगा। इस बैक्टीरिया के डीएनए में, ठीक है, इस बैक्टीरिया के डीएनए में एक जीन होता है जिसे हम, जिसे हम कहते हैं cry gene. What is wrong with this यार, ठीक है, इसके पास एक जीन होता है और इस जीन को हम कहते हैं क्राई जीन। क्या कहते हैं बच्चों इसे हम? इसे हम कहते हैं क्राई जीन। क्लियर है इतनी बात? ठीक। ये बैक्टीरिया का नाम क्या है? bacillus thuringiensis, इसीलिए इसका नाम क्या है? bt cotton, bacillus thuringiensis cotton. क्यों कहा? क्योंकि हमने इस बैक्टीरिया का इस्तेमाल करके कुछ ना कुछ जो है इस ऑल्ट्रेशन कॉटन में किया है। जब नॉर्मल कॉटन था तो इंसेक्ट आके उसको खा लेते थे। कौन कौन से इंसेक्ट? लेपिडोप्टेरन, डायप्टेरन्स और कोलियोप्टेरन्स, पढ़ेंगे उसके बारे में भी। अब ये क्राइजीन जो है, ये बैक्टीरिया, ये क्या है, ये बड़ा ही जो है, ये बड़ा ही मतलब क्या है, खतरनाक। तो इसको लिख देती हूँ मैं, बड़ा ही खतरनाक, नायक नहीं खलनायक है ये, ठीक है। ये क्या प्रोड्यूस करता है? ये प्रोड्यूस करता है टॉक्सिन्स, ठीक है। ये क्या प्रोड्यूस करता है? टॉक्सिन्स, ठीक है। अब ये बैक्टीरिया के अंदर बच्चों ध्यान से समझते जाइएगा मेरी बात तो आपको क्लियर हो जाएगा, नहीं समझोगे तो नहीं क्लियर होगा यार, ठीक है। अब ये क्राइजीन जो है लल्ला, ये प्रोड्यूस करता है एंडोटॉक्सिन, ठीक है। ये क्या प्रोड्यूस करता है लल्ला? एंडोटॉक्सिन, ठीक है। और ये जो है, अब इसको मैं मिटाऊंगी, ये जो बैक्टीरिया है आपका क्राइजीन जो है, ये बैक्टीरिया के अंदर इनएक्टिवेटेड फॉर्म में रहता है, ठीक है। किस में रहता है? इनएक्टिवेटेड फॉर्म में रहता है। क्लियर है? ये आपको समझ में आया कौन सा बैक्टीरिया है, कौन सा जीन है।
ठीक है, बैक्टीरिया के अंदर कौन सा जीन है? क्राइजीन है। इस क्राइजीन को, ये क्राइजीन जो है टॉक्सिन प्रोड्यूस करता है, पर बैक्टीरिया को इससे कोई लॉस नहीं है क्योंकि बैक्टीरिया के अंदर ये इनएक्टिवेटेड फॉर्म में पाया जाता है। अब ये बैक्टीरिया कहाँ पर पाए गए? ये बैक्टीरिया प्लांट्स में है, ठीक है। Then plants is eaten by the, किससे खाया जाएगा? बाय द इंसेक्ट, ठीक है। कहाँ किससे खाया जाएगा? इंसेक्ट से खाया जाएगा। अब खिला दो इंसेक्ट से, काहे के लिए टेंशन ले रहे हो? आइए, ये एक बैक्टीरिया जिसके पास क्राइजीन पड़ा हुआ है इनएक्टिवेटेड फॉर्म में, ठीक है। इधर देखिए, अब इसको हम ये देखो लल्ला, ये देखो मेरे जिगर के टुकड़ों, ओके, ये देखो, लिसन टू मी, ये है आपका क्राइजीन। रो रहा है, ऊ, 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 अभी तो मैं रो रहा हूँ पर दूसरों को ये रुलाएगा। अब ये बैक्टीरिया जो खिलखिला रहा है जिसके ऊपर क्राइजीन है, इसको कोई जो है इंसेक्ट, मतलब कोई ऑर्गेनिज्म खा लेता है, ठीक है। इसको कोई इंसेक्ट जो है वो खा लिया, क्लियर। इसको किसी इंसेक्ट ने घपक कर लिया, थोड़ा सा मोटा बना लूं मैं, ठीक है। ये इंसेक्ट, किसी इंसेक्ट ने इसको खा लिया, लेट मी मेक सम, ठीक है। इसको किसी इंसेक्ट ने ऐसा खा लिया, क्लियर, ठीक। इंसेक्ट के पेट में गया, ठीक। अब इंसेक्ट की, ध्यान समझिएगा, ध्यान समझिएगा, अब इंसेक्ट की ये है गट, क्या है? गट, क्लियर। जैसे ही ये बैक्टीरिया, जैसे ही ये बैक्टीरिया, ये ऐसा है ना सनम जो है वो जो पागल प्रेमी नहीं होते कि खुद तो मर जाते हैं और सामने वाले को मार देते हैं, ठीक है। ऐसा सुना है ना आपने कि मैं तो मरूंगा इस सनम पर तुझे भी लेके डूबूंगा, तो यहाँ पर भी वैसे ही है, ठीक है। ये इसको खा लेगा तो ये तो भी खुश क्यों है पता तुम्हें? क्योंकि ये जैसे ही इंसेक्ट के अंदर जाएगा ये बहुत ही ज्यादा तबाही मचाएगा, बहुत ही ज्यादा तबाही। आइए समझते हैं क्या है वो तबाही। हम्म सो अब बैक्टीरिया को खा लिया गया है, ला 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 ला, still bacteria is laughing, still bacteria is laughing. क्यों क्यों? क्योंकि जैसे ही, जैसे ही गट का पीएच कैसा है, गट का जो पीएच है ना लल्ला, वो है gut pH is alkaline. Gut pH कैसा होता है? एल्केलाइन होता है। अब ये जैसे ही एल्केलाइन पीएच पे पहुंचा, ध्यान से समझना, जैसे ही ये एल्केलाइन पीएच पे पहुंचा, ये क्राइजीन एक्टिवेटेड। ये क्राइजीन कैसा होगा बच्चों? क्राइजीन गेट एक्टिवेटेड। यहां तक क्लियर हुई कि बाहर इसके क्राइजीन को इससे मतलब मार नहीं पाएगा, बैक्टीरिया कोई नहीं मार पाएगा क्राइजीन, पर जैसे इसको इंसेक्ट खा लेगा ये क्राइजीन इसके गट में एक्टिवेटेड हो जाएगा। क्लियर? अब जैसे ही इसको मिलती है पीएच एल्कलाइन, ये एक्टिवेट हो जाता है, और जैसे ही एक्टिवेट होता है दन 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 दन, ये पूरे टॉक्सिन्स को रिलीज करता है। और ये जो टॉक्सिन्स है बच्चों, ये पता क्या करती है? ये टॉक्सिन जो है यहाँ पर परफोरेशन कर देती है। ये देखो परफोरेशन, क्लियर है, समझ में आ गई बात? तो ये क्या किया, ये हुआ गट परफोरेशन। क्या हुआ बच्चों? ये हुआ गट परफोरेशन और आपका इंसेक्ट मर गया, इंसेक्ट डेड। ला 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 ला।
समझे बात को? तो बेसिकली ये बैक्टीरिया bacillus thuringiensis क्या है, बैक्टीरिया दिखेगा नहीं तो वो जाएगा पत्ती को खाने जाएगा, पत्ती को खाएगा तो ये बैक्टीरिया को भी खाएगा। अच्छा मान लो जैसे कि इंसेक्ट जो है इसे पत्तियां को नहीं, मान लो कि आ, ये आपका बैक्टीरिया भी खाते हैं ना, इंसेक्ट खा सकते हैं बैक्टीरिया। जैसे ही एक्सीडेंटली बैक्टीरिया इसके अंदर आया, अब बैक्टीरिया को कोई हार्म नहीं हो रहा था क्योंकि बैक्टीरिया के अंदर वो एनवायरनमेंट नहीं था, तो इसलिए वो एक्टिवेट नहीं हुए। पर जैसे ये इंसेक्ट के गट में आए, इंसेक्ट की जो गट होती है, जो आपकी वो है इंटेस्टाइन, गट कहो इंटेस्टाइन कहो जो मन का है, ये जो गट होती है इसका पीएच होता है एल्केलाइन। क्या होता है बच्चों, इसका पीएच होता है एल्केलाइन, और एल्केलाइन पीएच में तुरंत क्राइजीन ताना ताना एक्टिवेट, और जैसे ही एक्टिवेट हुए इन्होंने पूरी इंटेस्टाइन जो है वो इनकी परफोरेट कर दी, छेद कर दी, पर छेद हो गया, मर गया इंसेक्ट। तो मतलब यह है कि सनम अपन तो मरेंगे ही और तुझे भी लेकर डूबेंगे, अब तू देख कैसा काम करता है। अब ये क्राइजीन में ये प्रॉपर्टी आपने देखी कि ये क्या प्रोड्यूस करता है लल्ला, ये हो, ये प्रोड्यूस करता है टॉक्सिन। क्या प्रोड्यूस करता है? टॉक्सिन प्रोड्यूस करता है, और साथ में ये लेता है बदला, ठीक है, बदला बदला, देखो बदला बदला, ये बदला लेता है इंसेक्ट से। इस बदले की भावना को, मतलब इस जीन को हम यूज करेंगे इन आर बायोटेक्नोलॉजी, ठीक है। अब करना क्या है वो हम समझते हैं, ठीक है। बस कुछ नहीं करना यार, कुछ नहीं करना, यहीं पे बता देती हूँ। इस क्राइजीन को निकालो, ला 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 ला, बैक्टीरिया से क्राइजीन को निकाला, निकाला। इस क्राइजीन को बेटा जी, लल्ला जी, मुन्ना जी, नन्हा जी, देखो इसको आपने एक प्लाज्मिड में इंसर्ट किया। बोलो बोलो बोलो, कुछ तो बोलो, सौ रुपए की घड़ी चुराई, कब तो जेल में जाना पड़ेगा। क्लियर? ये हमने क्राइजीन इस पे इंसर्ट करा दिया, ठीक है बच्चों। ये है आपका क्राइजीन। क्राइजीन को हमने इस प्लाज्मिड में इंसर्ट करा दिया। ये हो गया आपका रिकॉम्बिनेंट प्लाज्मिड, ला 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 ला, रिकॉम्बिनेंट प्लाज्मिड। कौन सा प्लाज्मिड हम इस्तेमाल करते हैं? टीआई। प्लांट के लिए हमेशा टीआई, ठीक है। अब इस प्लाज्मिड को आप कहां कहां इंसर्ट कर सकते हैं? आप इसे कॉटन में इंसर्ट कर सकते हैं, आप इसे कॉर्न में इंसर्ट कर सकते हैं, आप इसे पोटैटो में इंसर्ट कर सकते हैं, आप इसे टोमेटो में इंसर्ट कर सकते हैं, ठीक है, आप इसे ब्रिंजल में इंसर्ट कर सकते हैं। क्लियर है? ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये ये एग्जाम्पल आपको रट्टा होना चाहिए, रट्टा लगाओ, रट्टा। कॉर्न, कॉटन, बीट, ब्रिंजल और टोमेटो पोटैटो, ठीक है, corn, cotton, tomato, potato, brinjal, ये बेटा रट्टा लगा लो, रट्टा, ठीक है। इनमें ये वाले इन जो है इन स्पीशीज में ये जनरली भेजे जाते हैं, ठीक है। अब जिनके में भी ये भेजे गए ये रिकॉम्बिनेंट प्लाज्मिड, उन्हें BT brinjal, BT cotton, BT corn, BT potato, BT tomato कहते हैं। समझ में आई बात? सबसे पहला जो बीटी स्पीशीज हमने प्रोड्यूस की, ये बात आपको बता दूं, first BT species, first BT species, सबसे पहली बीटी स्पीशीज है BT cotton, A BT brinjal, sorry sorry sorry, I am sorry, oh sorry, जाने दो, होता है। चलो बीटी ब्रिंजल, क्लियर हुई इतनी बात, डन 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 डन, ठीक है। तो क्या किया, क्राइजीन, इंसेक्ट को किल कर देता है, ठीक है। क्राइजीन वैसे एक्टिवेट नहीं होता, इंसेक्ट की गट में जाके एक्टिवेट हो जाता है, ठीक है। ये एक टॉक्सिन प्रोड्यूस करता है जिसे हम कहते हैं आपका एंडोटॉक्सिन, ठीक है। ये आपने प्लाज्मिड टीआई प्लाज्मिड में इंसर्ट किया और जाके इन प्लांट्स में भेजा, brinjal, cotton, corn, potato, tomato, ठीक है। और उसके बाद अब हम इसकी प्रॉपर्टी यूज करेंगे। अब क्या होगा बोलो, अब क्या होगा बोलो मेरे साथ? होगा ये कि जैसे ही अब कॉटन है, कॉटन की क्रॉप को जैसे इंसेक्ट आएगा खाने के लिए, अब हमको ये देखना है कि इनको कौन से ग्रुप ऑफ इंसेक्ट्स खाते हैं, ठीक है। देखते हैं, ओके, आपका बीटी ब्रिंजल, सबसे पहले ये लिखूंगी बीटी ब्रिंजल, कितना बुरा लिखा है मैम शिप्रा मैम, आप क्यों ऐसे लिखती हो यार, आई एम सॉरी बच्चों। बीटी ब्रिंजल, ठीक है। एक है बीटी कॉटन, कॉटन, ला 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 ला, बीटी कॉटन, क्लियर। एक है बीटी कॉर्न, ठीक है। और क्या बताया, बीटी पोटैटो, ठीक है। और क्या बताया, बीटी टोमेटो, टोमाटो, क्लियर। ये होगा आपके बेसिलस जिसको हमने ट्रांसजेनिक बनाया। ये they all are transgenic plant, right. ये कैसे हैं बच्चों, they all are trans, they all are transgenic plant. ये क्या है बच्चों, they all are transgenic plant. Clear हो गई बात, कोई दिक्कत कोई परेशानी तो नहीं इसमें, डन। अब इनको, इनको, इनके पास, सबके पास क्या है बच्चों, इन सब के पास है क्राइजीन, जो बड़ा काम का है, ठीक है, इसीलिए ये transgenic plant है। इन प्लांट्स को तीन मेंबर ऑफ इंसेक्ट्स खा सकते हैं, ठीक है, तीन मेंबर ऑफ इंसेक्ट्स, ठीक है। तो ये कौन है, इनको थ्री मेंबर ऑफ इंसेक्ट्स खा सकते हैं। पहला कोलियोप्टेरस, कोलियोप्टेरन्स, ठीक है। नेक्स्ट इज लेपिडो, लेपिडोप्टेरन्स, ठीक है, और एक होता है डायप्टेरन्स। ये तीन ग्रुप ऑफ इंसेक्ट इन्हें खाते हैं, क्लियर। कोलियोप्टेरन्स, लेपिडोप्टेरन्स एंड डायप्टेरन्स। कोलियोप्टेरन्स जो होते हैं ये है आपके बीटल्स, काली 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 काली, ठीक है, बीटल्स। लेपिडोप्टेरन्स में आता है बॉलवॉर्म, बॉलवॉर्म, ठीक है, बॉलवॉर्म कॉटन खाते हैं, ठीक है। डायप्टेरन्स में आते हैं हाउस फ्लाई, हाउस फ्लाई, देखो हाउस फ्लाई लिख रही हूं मैं, हाउस फ्लाई एंड आपके मॉस्क्यूटो, क्यूटो क्यूटो, ठीक है। तो ये जो मेंबर्स है, ये जो आपके, जो आपके transgenic plant है, इनको तीन ग्रुप ऑफ इंसेक्ट्स खा सकते हैं। क्लियर है, समझ में आ गई बात, कोई दिक्कत कोई परेशानी, ठीक। अब आपको और एक चीज बताती हूँ, वो ध्यान से सुनना।
जब भी देखो ध्यान से सुनना, एक होता है, यहीं पे लिखूं क्या यार, चलो यहीं लिखती हूँ। तो ये समझ में आया आपको कि जब इंसेक्ट आएगा ल ल ल ल ल ल ल ल ल, उसको क्या पता है कि बीटी कॉटन है कि नॉर्मल कॉटन है। उसने तुरंत बीटी कॉटन पे अटैक किया, उसको लगा आज तो इस बीटी कॉटन, इस कॉटन को निपटाई दूंगा, पर जैसे ही उसने खाया ये क्राई जीन उसके अंदर एक्टिवेट हो गए और फिर वह इंसेक्ट का परफोरेशन कर दिया। कौन से ग्रुप ऑफ इंसेक्ट इनको खाते हैं? ये तीन ग्रुप, बीटल, बॉरवॉर्म, लगवॉर्म, ठीक है, आपके बहुत सारे वॉर्म्स होते हैं, हॉस्पिटल बोल रही हॉर्स फ्लाई, मॉस्किटो, ये सब खाते हैं। जैसे ही ये गट में जाएंगे ये एक्टिवेट हो जाएंगे और गट को परफोरेट कर देंगे, छेद कर देंगे। क्लियर है इतनी बात, इसमें कोई परेशानी तो नहीं? डन। अब क्या होगा वो बात आपको बहुत समझनी जरूरी है। नॉर्मली ध्यान से सुनना, नॉर्मली होता ये है, अच्छा इंसेक्ट तो थोड़ी बेचारे को पता है कि कौन सा बीटी कॉटन है कौन सा नॉर्मल कॉटन है। इंसेक्ट बेचारा बेचारा आराम से, उसको कुछ पता ही नहीं क्या है बीटी कॉटन क्या है क्या है, अब उसको कुछ नहीं पता। ये इंसेक्ट ऐसे प्लांट्स को अटैक कर सकते हैं। जैसे देखो, देखो बॉल वॉर्म जो है, ठीक है, बॉल वॉर्म जो है वो जनरली किसको खाता है? वो कॉटन को खाता है। और एक होता है कॉर्न ब्रूअर, ठीक है, स्पेलिंग यार, क्रॉन ब्रोरर, सॉरी कॉर्न बोरर, ठीक है, एक होता है कॉर्न बोरर और एक होता है बॉल वॉर्म। बॉल वॉर्म को मारने के लिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, बॉल वॉर्म को मारने के लिए transgenic plant के पास, ला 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 ला, ठीक है, transgenic plant के पास, प्लांट के पास दो जीन होने चाहिए, एक होना चाहिए क्राई वन और एक होना चाहिए क्राई टू, ला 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 ला, ठीक है, एक होना चाहिए क्राई वन और एक होना चाहिए क्राई टू। कॉर्न बोरर जो transgenic plant है, transgenic plant है, टीपी लिख देती हूँ मैं, इनके पास क्राई वन भी होगा तो चलेगा, ठीक है। क्राई वन इसको हम कहते हैं एसी, ठीक है, क्या वन एसी, क्या समझे? अगर आपको बॉल वॉर्म जनरली कॉटन पे अटैक करते हैं, ठीक है, ये बॉल वॉर्म जो है किस पे अटैक करते हैं? कॉटन पे अटैक करते हैं। कॉटन पे हमारे पास एक ही क्राई जीन नहीं होना चाहिए, दो होने चाहिए, क्राई वन और क्राई टू। और अगर कौन बोल रहा है, कौन को खा रहा है, तो क्राई वन भी चलेगा, समझ रहे हो? ये जीन क्या कर रहे हैं, ये जीन जो है ये इंसेक्ट की गट में जाते ही अपने आप को एक्टिवेट कर दे रहे हैं। इंसेक्ट की गट में ही जाते ही जैसे ही इन्होंने अपने आप को एक्टिवेट किया, listen to me very carefully, इन्होंने तुरंत इंसेक्ट की गट को छेद कर दिया, तार तार कर दिया, छेदो छाद कर दिया और इंसेक्ट मर गया। तो अगर आप चाहते हैं कि आपका बॉल वॉर्म मरे तो आपको प्लांट में दो जीन डालने पड़ेगा, क्राई वन एसी और क्राई टू। और अगर आप कॉर्न बोरर को मारना चाहते हैं, कॉर्न बोरर जो कॉर्न बोरर, ठीक है, को मारना चाहते हैं तो क्राई वन से भी काम चल जाएगा। क्लियर है? तो आपको ये समझ में आया कि हमारे bacillus thuringiensis के पास एक होता है क्या जीन, जिसे हम कहते हैं आपका क्राई जीन। क्राई जीन बैक्टीरिया को, अच्छा मैम, मैम ये कॉटन में आप डाल रही हैं, ये बैंगन में आप डाल रही हैं, कॉर्न में डाल रही हैं, ब्रिंजल में डाल रही हैं, तो इनको कोई फर्क नहीं पड़ेगा? नहीं, बहुत सारे टॉक्सिन्स जो होते हैं वो दूसरी स्पीशीज को फर्क नहीं करते, तो इनको कुछ नहीं होगा, पर होगा किसे? इंसेक्ट को। तो इस तरीके से इंसेक्ट जब उन्हें खाता था तो उसके इंटेस्टाइन में छेद हो जाते थे। अब वैसा ही मैकेनिज्म हमने लिया, बोले, बोले हमारी स्पीशीज में तू चल दे, जैसे कोई इंसेक्ट खाने आएगा तुझे तो तू उनको मार देना। धीरे धीरे इंसेक्ट की पॉपुलेशन कम होती जाएगी और एक टाइम आएगा कि आपके पास भरपूर फसल मिलेगी। तो यहाँ पर आपने transgenic plant लल्ला मेरे मुन्ना मेरे आंखों के तारे मेरे चांद सितारे कैसे बनाए हैं? By the addition of gene. कैसे बनाए हैं? By the addition of gene. कौन सा एडिशन किया है आपने? क्राइजीन। कौन सा एडिशन किया है बच्चों? क्राइजीन। क्लियर हुआ इतनी बात? चलिए अब स्लाइड्स पढ़ लेते हैं। इंसेक्ट जो होते हैं, insect not only eat plant bacteria but plant bacteria जो होते हैं वो भी ओकेजनली प्लांट का ही डाइट लेते हैं, और जब प्लांट खाने आता है बैक्टीरिया, इसको इंसेक्ट प्लांट को खाने आता है तो बैक्टीरिया को भी खा लेता है। Bacillus thuringiensis, which during sporulation form the intracellular crystalline bodies that contain an insecticidal protein called as endotoxin. तो जैसे ही ये अंदर जाएगा, ये देखो ये टॉक्सिन प्रोड्यूस कर रहा है ग्रीन कलर का, ये एंडोटॉक्सिन प्रोड्यूस करेगा। एंडोटॉक्सिन जो होता है, एंडोटॉक्सिन अगर ये बैक्टीरिया के अंदर है, accumulates in the bacteria and it is inactive precursor, ठीक है। इनएक्टिव मतलब जब तक ये बैक्टीरिया के अंदर आएगा कोई फर्क नहीं पड़ेगा, ठीक है। जैसे ही ला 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 ला, जैसे ही ये प्रोटॉक्सिन, ठीक है, जैसे ही आपका प्रोटॉक्सिन जो है जैसे ही गया आपके इंटेस्टाइन के अंदर, प्रोटीएज होते हैं इंटेस्टाइन आपके गट में, तुरंत उसको क्लीव करेंगे और उसको एक्टिवेट कर देंगे, जिसकी वजह से जो है आपका टॉक्सिन एक्टिवेट हो जाएगा और आपकी इंटेस्टाइन की गट में छेद कर देगा, परफोरेशन कर देगा। क्लियर है, समझ में आई बात? Now listen to me very carefully. Bacillus thuringiensis, चलिए चलिए कम ऑन एवरीबॉडी, देखो ध्यान से क्या हुआ। वो प्री टॉक्सिन नहीं प्रोटॉक्सिन था, ठीक है, ये इंजेक्शन कर लिया बैक्टीरिया को, ठीक है, बहुत हीरो बन रहा था। अभी सारे टॉक्सिन क्या इनएक्टिव है, जैसे ही वो एल्केलाइन पीएच पे पहुंचा ये प्रोटॉक्सिन हुए, ठीक है, है ना, अपने आप को रेडी किए और ये तुरंत प्रोटीएज से क्लीव करे गए, क्लीव प्रोटीएज से इनएक्टिव साइड इसके हटाई गए और ये एक्टिवेटेड हो गए। और जैसे ही एक्टिवेट हुए इन्होंने इंसेक्ट की वॉल पर छेद कर दिया और इंसेक्ट आपका मर गया। ये है इमेज, क्लियर है, ओके। अब उसके बाद ये क्या कर रहा है, इन, इन, आपके इंटेस्टाइन में पोर्स क्रिएट कर रहा है और पोर्स क्रिएट करके स्वेल कर रहा है इंटेस्टाइन को, इंसेक्ट को मार रहा है। अब इंसेक्ट के इंटेस्टाइन में छेद कर दिया तुमने, वो बेचारा कुछ भी खाएगा तो सब कुछ तो निकल जाएगा बाहर, तो उसकी डेथ हो गई। This toxic is called as BT toxin, जो कि bacillus thuringiensis बनाता है। अगर इसे हम बैक्टीरिया में क्लोन कर दिया जाए, क्लोन मतलब प्लाज्मिड में क्लोन कर दिया जाए और प्लांट में भेज दिया जाए, तो प्लांट को में कभी भी कोई इंसेक्टिसाइड डालने की जरूरत नहीं है, क्योंकि अगर इंसेक्ट खाने आया और उस प्लांट को खा लिया तो वो इंसेक्ट वहीं पर मर जाएगा। तो यहाँ पर बीटी कॉटन, बीटी बैंगन, BT corn, BT tomato potato उगाने से हमको इंसेक्टिसाइड की जरूरत नहीं होगी। तो ये आपके NCERT के एग्जाम्पल हैं और ये याद होनी चाहिए। कॉर्न, कॉटन, राइस था यार, राइस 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 कैसे भूले Shipra ma'am, BT rice, BT rice मत भूलिए, इट इज वेरी इंपॉर्टेंट बच्चों। कौन कौन सी स्पीशीज हम बनाते हैं <clears throat> bacillus thuringiensis से। It is very very and very and एक बार और वेरी लिखेंगे इंपॉर्टेंट, मतलब बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है बच्चों, ठीक है। ओके, तो राइस, कॉर्न, पोटैटो, टोमेटो, बैंगन, कॉटन, ठीक है। तो example corn, cotton, rice, tomato, potato and soybean. Soybean भी है पर इतना याद रखो, ठीक है। BT cotton isolated from the BT cotton, BT cotton isolated from Bacillus thuringiensis and incorporated. BT cotton नहीं, बीटी जीन होगा यहाँ पे, बीटी कॉटन थोड़ी होता है यार, बीटी जीन होगा। bacillus thuringiensis का जो जीन है, यहाँ पे क्राई जीन भी आप लिख सकते हैं, cry gene isolated from the Bacillus thuringiensis, और उसके बाद इसे हम जो है बहुत सारी क्रॉप्स में इंसर्ट करा सकते हैं। Choice of gene dependent on the crop and pest as most BT toxin are insect group specific. मैंने आपको बताया अगर आपको बॉल वॉर्म को मारना है तो क्राई वन क्राई टू चाहिए, और अगर आपको कॉर्न बोरर को मारना है तो आपको क्या चाहिए, आपको क्राई वन से काम चलेगा। In corn plant it requires substantial changes in the BT genes, the synthetic version of gene. हमको बीटी कॉटन में जो है कॉर्न प्लांट में कौन सा डालना है, क्राई क्राई वन, कॉर्न और कॉटन में क्या डालना है, दो, क्राई वन और क्राई टू। क्लियर हो गई इतनी बात? आई थिंक बीटी कॉटन के बारे में मैं आपको पढ़ाना चाहती हूँ, ठीक है, NCERT पढ़ लो क्योंकि अभी आपका एक और बचा हुआ है। Okay, some of the application of biotechnology agriculture that you have, ठीक है, bacillus thuringiensis, ठीक है। bt टॉक्सिन, bt टॉक्सिन, अब NCERT पढ़ लेते हैं उसमें क्या क्या बोल रहा है। BT toxin produced by the bacterium called as Bacillus thuringiensis, ठीक है। BT toxin gene has been cloned from bacteria and expressed in the plant to provide resistant to the insect without need of insecticide. हमने इस बीटी जीन को कहाँ डाल दिया, जो क्राई जीन उसको कहाँ डाल दिया, मैंने तो नाम बता दिया, NCERT में नाम नहीं बताया, ठीक है, समझ में आई बात। और जिसकी वजह से इंसेक्टिसाइड की जरूरत नहीं, क्योंकि इंसेक्टिसाइड ही है, खुद ही प्लांट बन चुका है इंसेक्टिसाइड, मुझे खाओगे तो खुद ही मर जाओगे, अब तुम देख लो अपना, ठीक है। तो एग्जाम्पल क्या है, cotton, corn, rice, potato, tomato and soybean, ठीक है, corn, cotton, rice, potato, tomato, brinjal and soybean, ठीक है। BT cotton, BT cotton, some strains of Bacillus thuringiensis produce protein that kill certain insects. कौन से कौन से इंसेक्ट बताया आपको, Lepidopterans, budworm, army worm, ठीक है, boll worm, okay okay, coleopterans beetle, dipterans flies and mosquito. Bacillus thuringiensis form protein crystal during particular phase of their growth. These crystal contain toxic insecticidal protein. तो बेसिकली जब इंसेक्ट खाएगा तो क्रिस्टल अंदर आएंगे, इंसेक्ट इन इन क्रिस्टल्स के अंदर क्या है, insecticidal protein. Why does these toxin not kill the bacillus? Actually BT toxin क्यों नहीं मारता, बैक्टीरिया को क्यों नहीं मार देता ये जीन? क्योंकि बीटी टॉक्सिन जो होता है ये प्रोटॉक्सिन कहलाता है जब तक ये बैक्टीरिया के अंदर, अभी ये इनएक्टिव है, जैसे इंसेक्ट इन्हें खा लेता है ये इनएक्टिव टॉक्सिन जो होता है ये एक्टिवेट हो जाता है, क्योंकि वहां पे एल्कलाइन पीएच होता है और वहां पे प्रोटीज एंजाइम होता है जो इसे काट पीट देता है इसकी इनएक्टिव साइड को और वो उन्हें एक्टिवेट कर देता है। एक्टिवेटेड टॉक्सिन जो होता है वो मिडगट में बाइंड होता है, मिडगट पे, ये याद रखिएगा कहाँ पे बाइंड होता है, midgut, epithelial tissues of midgut में बाइंड होता है और उसके बाद उसमें क्या करेगा, पोर क्रिएट कर देगा, स्वेलअप कर देगा, लाइसिस कर देगा। Specific BT cotton gene was isolated from Bacillus thuringiensis and incorporated into the several crop plant. ठीक है, हमने बीटी कॉटन से क्राई जीन निकाला, सेवरल प्लांट में डाला, ये बीटी कॉटन है। द चॉइस ऑफ डिपेंड, अच्छा कौन सा जीन आप डाल रहे हो ये डिपेंड करता है कि आप कौन सा क्रॉप इस्तेमाल कर रहे हो, ठीक है। And it is insect group of group specific, जैसे कि toxic is coded by a gene, ठीक है, cry one A C and cry, ठीक है, क्राई वन ए सी, ठीक है। There are number of them. For example, the proteins encoded by the gene cry1AC and cry2AB, ठीक है, control the cotton bollworm and cry1AB controls the corn borer, ठीक है। तो ये बात आपको क्लियर कर दूं मैं कि यहाँ पर हम चाहते हैं जैसे क्राई वन और cry two, cry one A C and cry one A B यहाँ लिख रही हूँ, ठीक है, ए सी ए बी याद रखो। देखो यार सुनो सुनो सुनो, कैसे याद रखेंगे इसको। अगर देखो मैंने क्या बोला कि जब भी हमको कोई transgenic plant बनाना है ना तो कोई जीन डाल दो उसमें, कोई जीन निकाल लो, transgenic plant बन जाएगा, जेनेटिकली मॉडिफाइड प्लांट कहते हैं। अब ये होता है इंसेक्ट स्पेसिफिक। अगर मुझे बीटी कॉटन बनाना है तो बीटी कॉटन पर कौन सा इंसेक्ट ऐड कर जो है खतरनाक काम करता है, ये होता है आपका बॉल वॉर्म, ठीक है। बॉल वॉर्म जो है बहुत खतरनाक होता है। लेपिडोप्टेरन्स में बर्ड वॉर्म भी आते हैं, बर्ड वॉर्म भी आते हैं, ठीक है, ओके, एंड आर्मी वॉर्म्स भी आते हैं, ठीक, ये आपके NCERT में लिखा भी है। सो जनरली कॉटन पर कौन सा वॉर्म अटैक करता है, कॉटन पर अटैक करता है आपका दैट बॉल वॉर्म। अब अगर कॉटन को आपको बचाना है, आप चाहते हैं कि इंसेक्ट ना खाए और खाए तो मर जाए, तो आपको उसमें दो जीन डालने पड़ेंगे, ठीक है, क्योंकि आपको पता है कि इंसेक्ट स्पेसिफिक होता है। बॉल वॉर्म अगर अटैक करता है कॉटन में, अगर बॉल वॉर्म को मारना है तो बॉल वॉर्म को मारने के लिए दो जीन चाहिए, क्राई वन ए बी और क्राई वन ए सी और क्राई टू ए बी, ठीक है। ए सी पहले ला दो, बी को बाद में ला लो। क्राई वन ए सी और क्राई टू ए बी डालना पड़ेगा आपको अगर मारना है बॉल वॉर्म को जो कॉटन पर अटैक करता है। कॉर्न बोरर जो कॉर्न पर अटैक करता है उसके लिए क्राई वन जीन भी काम करेगा। क्राई वन जीन डाल दीजिए आप उसके अंदर, उसके अंदर उसके ऊपर कॉर्न बोरर आएगा कॉर्न के ऊपर, वो उसको खाएगा, इंटेस्टाइन में छेद हो जाएगा और मर जाएगा। तो बेसिकली मैं आपको ये बताना चाहती हूँ कि हम जब भी कोई transgenic plant बनाते हैं तो हम किसी इंसेक्ट स्पेसिफिक से बचाने के लिए उसको मार रहे हैं। मैं चाहती हूँ कि इसमें मेनली हम ये चाहते हैं कि भैया ये जीन डाला है तो सारे इंसेक्ट से बचे, पर मेन अगर उस खेत में लेपिडोप्टेरन्स का जो है बॉल वॉर्म है तो भैया हमको बॉल वॉर्म से उसको बचाना। अब कैसे बचाएं हम? हम बचाएंगे ऐसे कि भैया उसमें cry one AC, cry one AC और क्राई टू ए भी डालो और वो बच जाएगा। क्लियर है? तो ये होता है इंसेक्ट स्पेसिफिक। क्लियर है? यही चीज आपकी क्या बोल रही है, इंसेक्ट, इंसेक्ट बोल रही हूँ, आपके NCERT भी बोल रही है। क्लियर है इतनी बात? डन। अब आओ मेरी स्लाइड्स पे और यहां पर मैं आपको बताती हूँ आपके ब्रासिका नोपस और इनमें हम क्या कहानी करें। बीटी कॉटन क्लियर हुआ, बीटी बायोटेक्नोलॉजी, बेसिलस बायोटेक्नोलॉजी आपने किसमें की है? अब bacillus thuringiensis का क्राय जीन निकालकर आपने घुसा दिया है corn, cotton, potato, tomato, soybean, rice में, ठीक है। अब अगर आप क्राई वन ए सी और क्राई टू ए बी घुसा रहे हैं तो आप कॉटन को किससे बचाना चाह रहे हैं? बॉल वॉर्म से। तो बॉल वॉर्म से बचाना है तो क्राई वन ए सी और क्राई टू ए बी लगाना है। कॉर्न बोरर से कॉर्न को बचाना है तो क्राई वन लगाना है, ठीक है। डिपेंड करता है कि कौन से इंसेक्ट को बचाना, उस हिसाब से जीन लगाए जाएंगे। अब मैं आपको बताती हूँ हूँ थोड़ा सा ब्रासिका नोपस के बारे में। देख, चलिए अब ये एक और transgenic plant बताना समझाती हूँ, मतलब बनाना बताती हूँ। एक तो अपन ने बीटी कॉटन बनाया, बीटी बैंगन, बीटी ब्रिंजल, ब्रिंजल बैंगन सब एक ही है, टोमेटो, पोटैटो, राइस, सोयाबीन, ये सब आपको उस मेथड से बनाना है, ठीक है। कौन सा जीन, इट डिपेंड्स कि आप कौन से वॉर्म को मारने के लिए कौन सा transgenic plant बना रहे हैं, उस हिसाब से जीन मॉडिफिकेशन होगा। अब आज आपको सिखाती हूँ एक ब्रासिका नोपस की कहानी, जो कि कैस्टर ऑयल का पौधा है। पर आपको पता है कि इस कैस्टर ऑयल के पौधे से हम एक एंटीकोगुलेंट भी निकाल सकते हैं। मैम ये क्या आपका दिमाग खराब हो गया क्या, मैम आप रात में सोई नहीं क्या? आइए समझते हैं। बायोटेक्नोलॉजी बच्चों कैन डू एनीथिंग, समझ में आ रही बात? ओके। एक जो है लीच का zoological name is Hirudo, Hirudo medicinalis, ठीक है, हिरुडो मेडिसिनालिस, ओके, स्मॉल होगा ये, आप कर लेना स्मॉल लेटर, ठीक है, मेडिसिनालिस, ठीक है। हिरुडो मेडिसिनालिस जो है ये लीच का जोलॉजिकल नेम है, ठीक है। लीच होता है जोक, समझते हैं ना, जोक, जोक, ये जोक आपका खून चूस लेती है, ओके। ये जो लीच होती है इसके अंदर एक एंटीकोगुलेंट होता है, इसीलिए इसका नाम है हिरुडो, ठीक है, हिरुडो, ओके। अब ये लीच एक एंटीकोगुलेंट, ध्यान समझना ये बहुत इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन आ सकता है। लीच एक एंटीकोगुलेंट प्रोड्यूस करता है और इस एंटीकोगुलेंट का नाम है प्यारे बच्चों इज हिरुडीन, ठीक है। इसीलिए हिरुडिनेरिया जो है मेंबर, हिरुडिनेरिया जो है ग्रुप का मेंबर है, ओके। ये एक एंटीकोगुलेंट प्रोड्यूस करता है जिसका नाम है हिरुडीन, इसलिए बहुत लंबे समय तक भी आपके शरीर में चिपका रहेगा ना तो आपको, आपका क्या होता है जनरली आपका खून बाहर निकलता है तो वो क्लॉट हो जाता है, पर ये जब अपना मुंह गड़ाता है आपके इसमें स्किन में, तो ये जब ब्लड बाहर निकालता है तो साथ ही साथ ये क्या प्रोड्यूस कर सकता है, ये प्रोड्यूस करता है एक हिरुडीन नाम का एंटीकोगुलेंट, जिससे आपका ब्लड बाहर भी आएगा तो क्लॉट नहीं होगा। ये हिरुडीन जो होता है इसके सलाइवा में पाया जाता है, इसीलिए जब ये आपका रक्त चूसता है तो आपका ब्लड कभी भी बाहर आने के बाद क्लॉट नहीं हो सकता, ठीक है। अब मैम ठीक है, अब, अब बताइए आगे क्या है। देखो अब हम लोगों ने, हम लोगों ने इस हिरुडीन प्रोड्यूस करने वाले जीन को ब्लैक कलर से बनाओ, इस हिरुडीन प्रोड्यूस करने वाले जीन को निकाल लिया, ठीक है। इसके डीएनए से हम लोगों ने ये हिरुडीन प्रोड्यूस करने वाले जीन को निकाल लिया, ठीक है। कैसे निकालेंगे ये बायोटेक्नोलॉजी आपको पूरा चैप्टर वही था पिछला वाला, ठीक। उसके बाद अब हमें जो है इसके लिए ऑब्वियसली हमें प्लांट यूज करना है, तो हमें प्लाज्मिड कौन सा इस्तेमाल करना पड़ेगा, टीआई प्लाज्मिड। हमें इसे कहाँ भेजना है, प्लांट में भेजना है ना, तो हमें इसके लिए टीआई प्लाज्मिड, प्लांट के लिए टीआई प्लाज्मिड, एनिमल के लिए रेट्रोवायरस, नॉर्मल के लिए कोई भी बैक्टीरिया, ठीक है। उसके बाद इस जीन को बच्चों जी क्या करना है, इसमें इंसर्ट कर दो, ये बन गया, इंसर्ट हो गया बढ़िया शानदार तरीके से, ये हो गया रिकॉम्बिनेंट प्लाज्मिड। अब हमें इसे एक होस्ट सेल में भेजना है, और बेटा जी जो हमारे लिए यहाँ पर होस्ट सेल है वो है, आप लीफ बना लूं पहले यार एक मोटू सी, ठीक है। तो यहाँ पर मैं एक लीफ ड्रॉ कर रही हूँ, I hope this is visible to you. और यहाँ पर हमने क्या करना है, यहाँ पर हमने इस प्लांट की लीफ की एक सेल में, this is the cell, okay, इस सेल में आपको ये रिकॉम्बिनेंट प्लाज्मिड इंजेक्ट करना है। पर इसके लिए अब हमें कोई, ध्यान से समझिएगा, वेक्टर वेक्टर क्या है यार, तो प्लांट के लिए अब हम क्या इस्तेमाल करेंगे, जीन गन। क्या इस्तेमाल करेंगे, जीन गन। और जीन गन से डायरेक्टली हम इस रिकॉम्बिनेंट प्लाज्मिड को कहाँ डाल देंगे, इस रिकॉम्बिनेंट प्लाज्मिड को इस सेल के अंदर डाल देंगे। क्लियर है इतनी बात, कोई टेंशन कोई परेशानी तो नहीं। अब ये रिकॉम्बिनेंट प्लाज्मिड अपना नंबर बढ़ाएगा, क्लियर है। ये recombinant plasmid, okay let me make some recombinant plasmid, ये रिकॉम्बिनेंट प्लाज्मिड सेल के अंदर अपना नंबर बढ़ाएगा, क्योंकि इस प्लाज्मिड के पास तो सेल्फ रेप्लिकेशन का प्रॉपर्टी होता ही है, कम से कम 4435 बार तो पढ़ाई चुकी होंगी मैं। ये बना। अब बेटा जी ध्यान से सुनना, ये जीन अब क्या सिंथेसाइज करेगा मैम, सीधी बात है, ये जीन स्टार्ट सिंथेसाइजिंग व्हाट, ये जीन सिंथेसाइज करना शुरू करेगा हिरुडीन। ओ हो हो हो, हिरुडीन नाम का एंटीकोगुलेंट जो है बनाना शुरू करेगा। अब इस प्लांट में जो कि, जिसका नाम तो बताया नहीं मैंने यार, कौन सा, यहां पर होस्ट सेल कौन सी है, यहां पर होस्ट सेल जो है वो है ब्रासिका, ब्रासिका नोपस, ठीक है यार, स्पेलिंग देख लेना यार, ब्रासिका नोपस, ठीक है। ब्रासिका नोपस कैस्टर प्लांट है। ब्रासिका नोपस क्या है बच्चों, कैस्टर प्लांट है। क्लियर है, Brassica napus is the castor plant. I hope this is clear to you people, समझ में आई बात। अब इस ब्रासिका नोपस जो कि कैस्टर प्लांट है, ब्रासिका नोपस, ठीक है, इस ब्रासिका नोपस के अंदर एक एक्स्ट्रा यू ही लगा देती हूँ मैम, आपका ना सब एक्स्ट्रा ही चलता है। ये है ब्रासिका नोपस, और इस ब्रासिका नोपस के अंदर अब क्या क्या सिंथेसाइज हो रहा है मैम, इस ब्रासिका नोपस के अंदर, कैस्टर प्लांट के अंदर दो चीजें सिंथेसाइज हो रही है। एक सिंथेसाइज हो रहा है कैस्टर ऑयल, क्योंकि कैस्टर का ही प्लांट है, और एक चीज सिंथेसाइज हो रही है हिरुडीन, जो कि एक एंटीकोगुलेंट है। पर इसे अब हमें क्या करना पड़ेगा बच्चों, सेपरेशन, ठीक है, इसका हमें क्या करना पड़ेगा, सेपरेशन ना भाई, हिरुडीन को अपन को निकालना पड़ेगा, कैस्टर ऑयल से अलग करना पड़ेगा। तो हम सेपरेशन करेंगे, सेपरेशन, सेपरेशन करेंगे मतलब लास्ट के लास्ट चैप्टर में अपन ने पढ़ा था डाउन स्ट्रीम प्रोसेसिंग करेंगे, डाउन स्ट्रीम प्रोसेसिंग, उसको फिल्टर करेंगे, लार्ज स्केल प्रोड्यूस करेंगे, बायोरिएक्टर में डालेंगे, ठीक है, डाउन स्ट्रीम प्रोसेसिंग करेंगे, प्यूरिफाई करेंगे, और उसके बाद हम अलग कर लेंगे क्या, हम अलग कर लेंगे आपका हिरुडीन, और हम अलग कर लेंगे आपका castor oil, castor oil. Clear है आप, इतनी बात आपको क्लियर हुई? तो अब आप समझिए कि एक लीच जिसके पास हिरुडीन पाया जाता था, अब उस हिरुडीन को हम प्लांट के अंदर घुसा के बना ले रहे हैं। समझ में आया बात? तो कैस्टर ऑयल ब्रेसिका नोपस के अंदर हम हिरुडीन नाम का एंटीकोगुलेंट बना सकते हैं। बनाने के बाद उसको डाउनस्ट्रीम प्रोसेसिंग में ले जाइए, उसको बढ़िया तरीके से प्यूरिफाई करिए और एंजॉय करिए। एंजॉय आपको खाना पीना नहीं है उसका, ठीक है। So basically hirudin by Brassica napus, hirudin एक एंटीकोगुलेंट है, इसके लिए होस्ट हम यूज कर रहे हैं आपका ब्रेसिका नोपस का प्लांट, जो कि एक प्रकार का क्या है लल्ला, ब्रेसिका नोपस का प्लांट क्या है, ब्रेसिका नोपस का प्लांट एक प्रकार की होस्ट सेल है।
Alternative resources to industries. अब कैस्टर ऑयल देखो, कैस्टर ऑयल तो बनता ही है, पर अगर हम हिरुडीन नहीं बना पा रहे हैं तो हम इस तरीके से भी बना सकते हैं। Alternative resources to industries in the form of fuel, ठीक है, okay. Soil seed is modified to produce fatty acid for the detergent substitute for fuels and photochemicals. Even यहाँ पे तो हमने हिरुडीन बनाया, हम ऑयल इंडस्ट्रीज या ऑयल प्लांट को डिटर्जेंट बनाने के लिए भी इस्तेमाल कर सकते हैं, दूसरी चीजें बनाने के लिए भी इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है। तो बायोटेक्नोलॉजी एक ऐसा, एक ऐसा मतलब ट्रिमेंडस चीज़ है यार, ट्रिमेंडस चीज़ है जिसके बारे में मैं आपको बताऊं ही क्या। क्लियर है, ये सारी चीज़ें क्लियर हुई। सो आज हमने सीखा कि हमको transgenic plant बनाने कैसे है, और आज मैंने आपको दो ट्रांसजेनिक प्लांट्स के बारे में पढ़ाया, जिसमें मैंने आपको बताया bt cotton के बारे में और मैंने आपको बताया क्या आपके that hirudin by the Brassica napus. तो आज हमने दो ट्रांसजेनिक प्लांट्स के बारे में पढ़ा और मैंने आपको बताया कि ये बनते कैसे हैं। समझ में आ गई बात? तो genetically, genetic modification is the best thing. अब तुम सोचो कि ब्रेसिका नोपस से तुम तेल तो निकाल ही रहे हो, साथ में एक एंटीकोगुलेंट बनाना भी शुरू कर दिया, तो अगर आप किसी को ब्लड चढ़ा रहे हो और अगर उसमें एरुडीन मिला दिया तो भी कोई दिक्कत परेशानी नहीं है, और कभी भी इससे कोई मतलब एंटीजेनिक रिएक्शन नहीं होगा, क्योंकि डायरेक्टली लीच से नहीं निकाला तुमने, तुमने सिर्फ हिरुडीन का जीन निकाला है और उस जीन को तुमने प्लाज्मिड में इंसर्ट किया, उस प्लाज्मिड को फिर तुमने जो है जीन गन के थ्रू प्लांट की, आपके अलसी क्या नाम है कैस्टर ऑयल के पत्तियों में भेजा है। सो बेसिकली इसमें कोई टेंशन नहीं है, इसमें कोई एंटीजेनिक प्रॉपर्टी भी नहीं होगी। तो it is very safe, it is very essential. अब किसी को ब्लड ट्रांसफ्यूजन करना है तो बाहर आके ब्लड क्लॉट ना हो तो हिरुडीन मिला दो, अपन ने बना रखा है। तो दो चीजें हमें मिल गई इससे। हम कॉटन को, राइस को, टोमेटो को, पोटैटो की ऐसी अगर ट्रांसजेनिक वैरायटी मान लें, बना लें तो लेपिडोप्टेरन, डायप्टेरन, कोलियोप्टेरन्स का कभी अटैक ही नहीं होगा उन पर। So biotechnology is a very very essential thing in the agriculture, very important thing. आप एग्रीकल्चर से बहुत सारे ट्रांसजेनिक प्लांट्स बना सकते हैं जिससे आपको बहुत फायदा मिल सकता है। नेक्स्ट क्लास में मैं बताऊंगी कि हम बेसिकली ये ऑल्टरेशन कर कैसे रहे। वैसे तो आपको समझ में आ गया कि काटा प्लाज्मिड में घुसाया, जीन गन के थ्रू प्लांट सेल में घुसा दिया। कल नेक्स्ट क्लास में मैं आपको थोड़ा सा आरएनए इंटरफेरेंस के बारे में बताऊंगी, इंटरफेरेंस के बारे में बहुत मजेदार लेक्चर होगा, नेक्स्ट क्लास में आना जरूर। अगर आप इसी तरीके से मेरे प्यारे सुंदर बेहतरीन लेक्चर चाहते हैं तो क्यों नहीं जाते हैं यार, वेबसाइट में क्लास 12 पे क्लिक करिए, मेरी फोटो पे क्लिक करिए, चैप्टर वाइज सारी प्लेलिस्ट बनी हुई है, उनको जाके देखिए। इंडिया में बेहतरीन तरीके से बहुत सारे लोग पढ़ाते होंगे, मैं मानती हूँ, मैं कभी डिनाई नहीं करती, और सारे टीचर अच्छे ही पढ़ाते हैं। पर अगर आपको मेरे लेक्चर पसंद आते हैं तो शेयर करिए, लोगों को बताइए, पढ़िए इनसे जाके, मजा आएगा आपको। बायोलॉजी को हमेशा समराइज करके पढ़ना चाहिए, समराइज तो नहीं करना है पर सब कुछ जोड़ के पढ़ना चाहिए। NCERT हमारी माता है, ये मत भूलिएगा। See you in the next amazing session मेरे प्यारे बच्चों, तब तक thank you so much and tata.